बहु चर्चित गितिका शर्मा सुसाइड केस में दिल्ली की राउज एवन्यू कोट ने 11 साल बाद फैसला सुनाया है इसके मुख्य आरोपी हर्यना के एक पूर ग्रहिराज्रिमंत्री गुपाल कांडा को कोट ने बरी कर दिया है इसके साथ ही एक अन्य आरोपी अरुना चठा को भी बरी कर दिया गिया है कोट से बरी हो जानने के बाद सिर्जा विधाय मीडिया के सामने आये और केस को जूठा बताया और कोट के फैसले पर कुशी जाहिर की दरसल गुपाल कांडा की एरलाइन्स में एर होस्टेज रही गितिका शर्मा ने 5 अगस्ट 2012 को अपने घर में फासी लगा कर आत्मात्या कर ली थी गितिका ने सुसाइड नोट में इस कदम के लिए कांडा और उनकी MDLR कमपनी में सीनियर मैनेजर रही अरुना चड़ा को जिमिदा ठेराया था इसकी बाद गुपाल कांडा को इस मामले में 18 महीनों तक जेल में रहना पड़ा तो चलिए अब आपको बताते ही किस केस में कब क्या क्या हुआ था पांच अगस्ट 2012 को गितिका काश्वप उनके घर पर लटका मिला गितिका के घर से पुलिस ने सुसाइट नोट बरामत किया इसमें कांडा को मौत के लिए जिमिदा ठेराया गया था पांच अगस्ट 2012 को कांडा के खलाफ पुलिस ने मामला दर्श किया था गुपाल कांडा ने हर्याना के ग्रही राज्य मंत्री पत से इस्तिफा दिया 7 अगस्ट 2012 को पुलस ने कांडा को पुष्टाश के लिए बुलाया 8 अगस्ट 2012 को MDLR मैनेजर अरुना चठा को ग्रफतार किया गया 8 अगस्ट 2012 को पुलस ने कांडा को फरार घोशुत कर दिया मही 8 अगस्ट 2012 को कांडा ने अग्रिम जमानत के लिए याचिगा दाखिल की 9 अगस्ट 2012 को पुलस ने कांडा के खिलाफ लुक आउट नोटिस जारी किया 18 अगस्ट 2012 को कांडा ने अशुक विहार पुलिस स्टेशन में सरेंजर किया सुसाइट की करीब 6 महेने बाद गितिका की मा ने आत्महत्या गर ले गितिका की मा ने अपनी मौद के लिए कांडा को जिमिदार धहराया था मार्च 2014 को गुपाल कांडा को जमानत मिली थी 25 जुलाई 2023 को 11 साल बाद गुपाल कांडा बरी हो गए हाला कि अब 11 साल बाद कोट का फैसला आने से गुपाल कांडा को रहत जरूर मिली है तो वहीं दूसरी ओर अब देखना होगा ति गितिका का परिवार हाई कोट जाता है या नहीं सुरह समाचार के लिए दिल्ली से विनेसिंखी रुपोर्ट